In the previous video we have done the Cauchy's integral formula and what was that? The integration of any complex function of this form and is integrated by 2 pi iota f a. ये फॉर्मूला क्या था हमने किसी भी इस टाइप के फंक्शन को इंटीग्रेट करने के लिए। Now we have the same formula but in general form. अब हम Cauchy's integral formula के हम जनरल फॉर्म देखेंगे कि अगर फॉर्मूला आपके या कोई भी फॉर्म है जिसको हम जिस फंक्शन को हमें इंटीग्रेट करना है वो इस टाइप का हो, that means f of z upon z minus a raise to power n. तो यहाँ पे सिर्फ एक ही चीज़ का डिफरेंस है, वो ये कि जो आपका डिनोमिनेटर में z माइनस ए फैक्टर है वो कितने, उसकी पावर यहाँ पे क्या ले ली हमने इन जनरल एन, यानी कि वो एक से ज़्यादा बार रिपीट कर रहा है। अगर कोई भी फैक्टर एक से ज़्यादा बार रिपीट कर रहा है तो हम ऐसे टाइप के फंक्शन के लिए इंटीग्रेट कैसे करेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या था, यहाँ पे z माइनस ए सिर्फ ये एक ही बार था ये factor single time, but if this factor repeated for more than one time then the formula is two pi iota upon n minus one factorial. That means कि ये यहाँ पे जो पावर में एन है आपको इससे एक कम करके या that means n minus one factorial लिखना है। Then differentiation of f of z. अब एफ ऑफ जेड क्या है, जैसे कि हमने इस वाले फॉर्मूले में किया था कि जो भी फैक्टर सिंग जिस भी फैक्टर की वजह से हमें सिंगुलर पॉइंट्स मिलते हैं, और सिंगुलर पॉइंट्स क्या हैं, जहाँ पे z की वो वैल्यूज़ जिनके लिए डिनोमिनेटर आपका क्या हो जाए ज़ीरो। अब यहाँ पे z माइनस ए है तो z माइनस ए z की किस वैल्यू पे आपका डिनोमिनेटर ज़ीरो बन जाएगा, यानी कि आपका जो z माइनस ए है वो ज़ीरो कब होगा, z इक्वल्स टू ए के लिए। तो इस केस में जो a है वो आपका क्या है, सिंगुलर पॉइंट है, और वो किस फैक्टर की वजह से मिल रहा है, z माइनस ए। तो f ऑफ z आपका क्या होता है कि उस फैक्टर को छोड़कर जिसकी वजह से आपको सिंगुलर पॉइंट मिल रहा है उसको छोड़कर बाकी जो भी बचा वो आपका क्या होता है, एफ ऑफ जेड। ठीक है, सेम इस केस में भी है कि अब आपको जो भी इस टाइप का फंक्शन मिलेगा तो सबसे ज़रूरी है कि आपको एफ ऑफ जेड देखना है कि उस क्वेश्चन में एफ ऑफ जेड क्या है। तो यहाँ पे भी क्या है, सिंगुलर पॉइंट क्या है आपका, ए है, क्योंकि ए पे डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो अब इस फैक्टर को छोड़कर जिसकी वजह से आपको सिंगुलर पॉइंट मिल रहा है उस फैक्टर को छोड़कर बाकी जो भी बचता है वो क्या होता है आपका एफ जेड होता है। ठीक है, ऐसे ही हमें क्वेश्चंस में चेक करना है। तो जो एफ जेड होगा उस एफ जेड को आपको डिफ्रेंशिएट करना है एन माइनस वन टाइम। तो यहाँ पे जो भी एन होगा तो उसको सबसे पहले आपको डिवाइड में लिखना होगा एन माइनस वन फैक्टोरियल, और उसी एन जो भी एन है उससे एक कम करके एन माइनस वन टाइम्स आपको डिफ्रेंशिएट करना है एफ जेड को। And after differentiating the function f z replace the z by a.
क्योंकि लेकिन ये डिफ्रेंशिएशन करने के बाद, क्योंकि ए क्या है, ए यहाँ पे एक सिंगुलर पॉइंट है, ठीक है, वो कोई ना कोई पॉइंट वो कांस्टेंट होगा। तो अगर आपने पहले ही z को ए से रिप्लेस कर दिया एफ जेड में, अगर आपने इस एफ जेड में पहले ही z की जगह जहाँ जहाँ z है वहाँ पे आपने अगर ए लिख दिया तो वो एक कांस्टेंट फंक्शन बन जाएगा, और फिर जब आप उसका डिफ्रेंशिएशन करोगे बाद में तो वो ज़ीरो हो गया। तो इसीलिए पहले आपको डिफ्रेंशिएट करना है, डिफ्रेंशिएशन करने के बाद जहाँ जहाँ z होगा वो उसको आपको किससे रिप्लेस करना है, ए से रिप्लेस करना है, यानी कि सिंगुलर पॉइंट से रिप्लेस करना है। तो ये दोनों फॉर्मूले बिल्कुल सेम है, लेकिन जो जनरल फॉर्म है वो आपकी ये है जहाँ पे सिर्फ z minus a n times repeat हो रहा है। अगर आप यहाँ पे इस केस में एन की वैल्यू वन रख दें तो यही फॉर्मूला बन जाएगा ये, क्योंकि जैसे ही आप एन की वैल्यू वन रखेंगे ये क्या मिल जाएगा, zero factorial, zero factorial is equals to one, और यहाँ पे भी आप ये करेंगे एन की जगह वन रखेंगे तो ये भी वन हो जाएगा। तो आपको फॉर्मूला यही मिलेगा एन इक्वल्स टू वन के लिए। तो ये फॉर्मूला आपको तब यूज़ करना है जब कोई भी फैक्टर एक से ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है, यानी कि एन की वैल्यू आपको वन से ज़्यादा मिल रही है। So here we have first example, that is the integrate this function e raised to power 2z upon z plus 1 raised to power 4. तो अब आपको सबसे पहला स्टेप क्या होता है, हमने जब ये कॉशी इंटीग्रल फॉर्मूला किया था तो सबसे फर्स्ट स्टेप हम क्या करते हैं, to find the singular point. First step कि आपको सिंगुलर पॉइंट फाइंड करना है, और सिंगुलर पॉइंट कैसे फाइंड करते हैं कि जो भी डिनोमिनेटर में दिया होता है आपको ये देखना है कि वो डिनोमिनेटर में जो भी टर्म है, जो भी फैक्टर है वो कब ज़ीरो होगा। तो अब z प्लस वन फैक्टर है तो z की किस वैल्यू के लिए ये ज़ीरो हो जाएगा, तो z प्लस वन है डिनोमिनेटर में, ये ज़ीरो कब होगा, z equals to minus one के लिए। तो जैसे ही आपने यहाँ पे z equals to minus one कर देंगे, जैसे ही आप यहाँ z equals to minus one करेंगे तो वो ज़ीरो हो जाएगा। तो singular point is z equals to minus one. Now second step होता है कि आपको ये देखना होता है कि ये सिंगुलर पॉइंट जो भी गिवन डोमेन है उसमें अंदर लाई कर रहा है उस डोमेन के या फिर बाहर लाई कर रहा है। तो यहाँ पे जो आपका डोमेन है या जो भी कर्व दिया हुआ है वो आपको क्या दिया हुआ है, mod z equals to three and this is the equation of circle in complex. तो यहाँ पे सेंटर क्या है, ज़ीरो, एंड रेडियस क्या है, थ्री, क्योंकि सर्कल की इक्वेशन क्या होती है, mod z minus a equals to r. ये ए अलग है यहाँ पे, यहाँ पे ए डिनोट कर रहा है एक तरह से सेंटर। तो अगर इससे आप कंपेयर करते हैं तो सेंटर क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू यहाँ पे क्या है, ज़ीरो, और जो रेडियस है वो आपका क्या हो जाएगा, थ्री। तो आपका जो सर्कल बनेगा वो क्या होगा कि सेंटर ज़ीरो है, रेडियस थ्री है, तो ये आपका सर्कल होगा। तो now we have to check the position of singular point, और सिंगुलर पॉइंट क्या है, माइनस वन। तो माइनस वन कहाँ लाई कर रहा है, सर्कल के अंदर, क्योंकि अगर सिंगुलर पॉइंट, कोई भी अगर सिंगुलर पॉइंट है, अगर सारे के सारे सिंगुलर पॉइंट डोमेन के बाहर लाई करते हैं तो क्या होता है, इंटीग्रेशन ज़ीरो हो जाता है, ये हमने किया है। तो जैसे ही लेकिन अगर सिंगुलर पॉइंट किसी भी डोमेन के अंदर लाई करें तो हमें ये फॉर्मूला यूज़ करना होता है, Cauchy's integral formula. तो अब आपको ये देखना है कि f of z, f of z क्या होगा, क्या बताया था कि सिंगुलर पॉइंट जिस भी फैक्टर की वजह से मिल रहा है उस फैक्टर को छोड़कर बाकी जो भी बचा उस पूरे फंक्शन में वो आपका एफ ऑफ जेड है। तो यहाँ पे इस एक फैक्टर की वजह से आपको सिंगुलर पॉइंट मिल रहा है जेड प्लस वन, तो जेड प्लस वन को छोड़कर बाकी क्या बचा, e raise to power two z. तो e raise to power two z आपका क्या होगा, एफ ऑफ जेड। ए यानी कि सिंगुलर पॉइंट वो आपका क्या है, एक माइनस वन, और यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, फोर। तो अब आपको ये देखना है कि जब एन की वैल्यू एक से ज़्यादा है तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है। अगर यहाँ पे ये एन की वैल्यू वन होती यानी कि फोर की जगह वन ही होता, that means कि सिर्फ जेड प्लस वन लिखा होता, तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना था। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, डायरेक्टली हम फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, two pi iota upon three factorial. Three क्यों, क्योंकि एन यहाँ पे फोर है, तो हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, n minus one factorial, that means three factorial. Differentiating the function f z, कितने टाइम्स डिफ्रेंशिएट करना है, थ्री टाइम्स, यानी कि जो भी एन है उससे एक कम करके आपको उतनी बार फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करना है। और जैसे ही आप डिफ्रेंशिएट कर देंगे, डिफ्रेंशिएट करने के बाद जेड को किससे रिप्लेस कर देना है, सिंगुलर पॉइंट से। सिंगुलर पॉइंट क्या है यहाँ पे, माइनस वन। तो अब यहाँ हमने क्या किया, two pi iota upon three factorial, three factorial is equals to six. Differentiating f z three times, तो एफ जेड आपका क्या था, e raise to power two z, तो आपने इसको तीन बार डिफ्रेंशिएट किया। तीन बार डिफ्रेंशिएट करने के बाद आपका ये आंसर आया। यहाँ पे आपने ये वैल्यू पुट कर दी। अब डिफ्रेंशिएशन के बाद क्या बोला है कि जहाँ भी जेड है तो आपको उसको किससे रिप्लेस कर देना है, सिंगुलर पॉइंट से। सिंगुलर पॉइंट क्या है, माइनस वन। तो put the value of z that is minus one, तो हमें ये क्या मिल गया, pi iota by three eight e raise to power minus two, क्योंकि जेड की जगह हमने माइनस वन लिख दिया। And here you your final answer, ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। तो सेम क्वेश्चन नंबर टू, आपका जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसमें फंक्शन किस टाइप का है, e raise to power z upon z minus one z minus two का स्क्वायर। तो यहाँ पे सिंगुलर पॉइंट्स क्या क्या होंगे, डिनोमिनेटर कहाँ कहाँ ज़ीरो होगा। अगर आप जेड माइनस वन है, ये ज़ीरो कब होगा, जो एक ये फैक्टर है, तो जेड इक्वल्स टू वन पे भी आपको क्या मिलेगा, ज़ीरो। और दूसरा क्या होगा आपका यहाँ, जेड माइनस टू फैक्टर एक, तो जेड इक्वल्स टू टू। तो आपके यहाँ पे दो सिंगुलर पॉइंट्स मिल रहे हैं, क्योंकि आप z की वैल्यू वन रखेंगे तो भी ज़ीरो हो जाएगा और z की वैल्यू टू रखेंगे डिनोमिनेटर तो भी ज़ीरो हो जाएगा। तो here we have singular points is z equals to one and two. Now second step that we have to check the position of the singular point on a given domain. तो डोमेन क्या है, mod z equals to three, यानी कि सर्कल। तो सर्कल आपका फिर से यही बनेगा, सेंटर ज़ीरो है, रेडियस थ्री है।
तो अब आपको देखना है कि क्या ये सिंगुलर पॉइंट्स सर्कल के अंदर लाई कर रहे हैं या बाहर। तो आपको वन भी यहीं मिलेगा और टू भी कहीं यहीं मिल जाएगा। तो यानी कि दोनों के दोनों पॉइंट्स हमें क्या मिल रहे हैं, सर्कल के अंदर मिल रहे हैं। तो अब हमने ये किया हुआ है पहले Cauchy's integral फॉर्मूले में कि अगर एक से ज़्यादा पे हमें फॉर्मूला अप्लाई करना है तो हम क्या करते हैं, एक टाइम पे एक के लिए करते हैं। तो जैसे कि अगर हम मान लो सबसे पहले z माइनस वन के लिए कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे दो सिंगुलर पॉइंट्स मिल रहे हैं और दोनों ही सर्कल के अंदर लाई कर रहे हैं, तो एक टाइम पे हम एक के लिए फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। और वो हम कैसे करेंगे, अगर आपने z माइनस वन के लिए पहले लगा रहे हैं तो बाकी जो भी बच गया उसको आप क्या मान लोगे, एफ जेड, यानी कि आप उसे न्यूमरेटर में लिख देंगे, क्योंकि हमने अभी देखा था जो पिछली फॉर्म थी कि एफ जेड क्या होता है, अगर सिंगुलर पॉइंट जिसकी वजह से मिल रहा है वो नीचे लिखते हैं फैक्टर को, और जो बाकी बच गया वो आपका क्या होता है, एफ ऑफ जेड। तो अब इस केस में हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ जेड माइनस वन के लिए लिख रहे हैं, तो जेड माइनस वन हमने डिनोमिनेटर में लिख दिया और बाकी जो पूरा फैक्टर बच गया उसे हमने क्या लिखा, न्यूमरेटर में लिख दिया, और ये आपका क्या हो जाएगा इस केस में एफ जेड बन जाएगा। फिर प्लस करके आप क्या लिखोगे, दूसरे फैक्टर के लिए लिखोगे। दूसरा फैक्टर आपका क्या है जिसकी वजह से सिंगुलर पॉइंट मिल रहा है, that is Z minus two का स्क्वायर। तो जेड माइनस टू का कंप्लीट का स्क्वायर आपने नीचे लिखा और बाकी जो बच गया वो अब आपका इस केस पे क्या हो जाएगा, एफ ऑफ जेड। तो यहाँ पे इसके लिए तो आपको क्या करना है, कौन सा फॉर्मूला लगेगा, पहले वाला लगेगा, क्योंकि यहाँ पे जो z माइनस वन है इसकी पावर वन ही है। तो अब तक जो हम सिंपल फॉर्मूला लिखते आए हैं two pi iota into f of a, तो आप वही फॉर्मूला यूज़ करके लगा देंगे। और इस केस में कौन सा फॉर्मूला लगेगा, जो अभी हमने इन जनरल पढ़ा है। क्यों, क्योंकि यहाँ पे z माइनस टू की पावर क्या है, टू है, तो आपको यहाँ पे दूसरा वाला फॉर्मूला यूज़ करना है। तो इस वाले केस में जो एफ ऑफ जेड बनेगा वो आपका क्या होगा, जिस भी फैक्टर की वजह से आपको सिंगुलर पॉइंट मिल रहा है उसको छोड़कर जो बाकी बचा वो हमने क्या बोला, एफ ऑफ जेड। तो हमने सिर्फ अभी ये जेड माइनस वन के अक्रॉस लिखा है, तो अब ये पूरा टर्म, ये पूरा जो फॉर्म है ये क्या हो जाएगा आपका, एफ जेड हो जाएगा। और इस केस में ये वाली जो फॉर्म है ये आपकी एफ जेड हो जाएगा। नाउ अप्लाई द फॉर्मूला, तो for this we have two pi iota into f of a, क्योंकि ये यहाँ पे जेड माइनस वन की पावर वन ही है, तो जो नॉर्मल फॉर्मूला हमने किया है वही यूज़ करेंगे। तो टू पाई आयोटा तो एज इट इज़ एक कांस्टेंट टर्म है, और एफ ऑफ ए यानी कि जो आपका एफ ऑफ जेड मिला है, इस एफ ऑफ जेड में जहाँ जहाँ जेड है वहाँ पे ए पुट कर दो, ए मीन्स सिंगुलर पॉइंट। तो इस केस में सिंगुलर पॉइंट क्या है, इस केस में singular point z equals to one है, क्योंकि उसी के अक्रॉस हमने लिखा है। तो एफ जेड में जहाँ जहाँ जेड है वहाँ वन लिख दें, फिर प्लस करके ये जो फॉर्म थी इसमें आप कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, इन जनरल वाला। तो two pi iota upon n minus one factorial differentiating f z वन टाइम, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो एन की वैल्यू है वो क्या है, टू है। तो अब आपने जो एफ जेड था E Z upon Z minus one, इसको डिफ्रेंशिएट करना है, यू बाय वी से आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, जो कि हम स्टैंडर्ड फॉर्मूला पढ़ते हैं। और डिफ्रेंशिएशन करने के बाद आपको बस जेड को किससे रिप्लेस कर देना है, टू से। तो आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, फिर सॉल्व करने के बाद आपको आंसर मिल जाएगा। So now similar in this question कि सबसे पहले हमें क्या देखना है, सिंगुलर पॉइंट। सिंगुलर पॉइंट आपका क्या आ जाएगा, z equals to pi by six. Second, अब आपको ये देखना है कि क्या ये पाई बाय सिक्स इस डोमेन के अंदर लाई कर रहा है या बाहर। तो क्या है, सेंटर ज़ीरो रेडियस वन, तो आपका सर्कल इस तरह से बनेगा माइनस वन टू वन, क्योंकि सेंटर आप रेडियस आपका वन है। तो अब आपको ये देखना है कि क्या ये singular point pi by six इस सर्कल के अंदर है या बाहर। तो पाई बाय सिक्स की आप वैल्यू पुट कर दें, पाई की जगह थ्री पॉइंट वन फोर, तो इसको सोल्व करने पर हमें क्या मिलेगा, पॉइंट फाइव टू। तो पॉइंट फाइव टू आपको यहीं सर्कल के अंदर ही मिलेगा। तो यहाँ से सिंगुलर पॉइंट ये पता चलता है कि ये डोमेन के अंदर लाई कर रहा है, that means we have to apply Cauchy's integral formula. तो अब आप कौन सा वाला यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, थ्री है। तो जो हमने इन जनरल फॉर्मूला पढ़ा है हम वही यूज़ करेंगे। Two pi iota upon three minus one factorial differentiate करना है, एक कम यानी कि थ्री माइनस वन करेंगे तो टू टाइम आपको डिफ्रेंशिएट करना है एफ ऑफ जेड। और एफ ऑफ जेड क्या है कि जिस फैक्टर की वजह से आपको सिंगुलर पॉइंट मिल रहा है, किस फैक्टर की वजह से, ये इसको छोड़कर बाकी जो भी बचा वो आपका क्या है, एफ ऑफ जेड। तो एफ ऑफ जेड क्या हो गया आपका, साइन स्क्वायर जेड। तो यहाँ से आपने क्या किया, दो बार डिफ्रेंशिएट करना है एफ ऑफ जेड को, तो साइन स्क्वायर जेड को आपने दो बार डिफ्रेंशिएट किया, ये आंसर आ गया। यहाँ पे वैल्यू पुट करने के बाद जेड को किससे रिप्लेस कर देना है, पाई बाय सिक्स से, यानी कि जो आपका सिंगुलर पॉइंट है। और वैल्यूज़ पुट करने के बाद आपको आपका रिक्वायर्ड आंसर मिल जाएगा। तो ये टॉपिक था कॉशीज़ इंटीग्रल फॉर्मूले का, जिसे हमने कंप्लीट कर लिया है, इन जनरल फॉर्म हमने अब कर लिया है। And these are some questions, so try to solve them. सबके लिए सबसे सेम स्टेप्स चल रहे हैं कि सिंगुलर पॉइंट्स निकालें, सिंगुलर पॉइंट निकालने के बाद आपको उनकी पोजीशन चेक करनी है कि जो भी जितने भी डोमेन है कि उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए कि तो क्या वो उस डोमेन में अंदर लाई कर रहे हैं या बाहर लाई कर रहा है, और उसके अकॉर्डिंग आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो जिसके लिए पावर आपको ज़्यादा लग रही है, जैसे एन की वैल्यू जहाँ पे वन से ज़्यादा है तो हम इन जनरल फार्मूला यूज़ करेंगे, अदरवाइज़ जो नॉर्मल फार्मूला हमने पढ़ा है two pi iota into F of A वो यूज़ कर सकते हैं। तो इन क्वेश्चंस को सॉल्व करें।